Good morning, this is your host and दोस्त Fund Guruji. This is pre open market update for you. Please video को पूरा देखिए। और सबसे पहले ग्लोबल सेंटीमेंट ज़रा देख लेते हैं कि रात में जो यूएस मार्केट है उसने किस तरह से मूवमेंट किया है। फिर उसके बाद Crude पे थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे और आज अपनी मार्केट जो गैप अप करने वाली है उसको किस तरह से हम हैंडल कर सकते हैं उसको एक, एक प्रिडिक्शन करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो के साथ में बने रहिएगा। सबसे पहले इंडाइसिस को देख लेते हैं। तो ग्लोबल सेंटीमेंट काफ़ी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। ग्लोबल सेंटीमेंट से कहीं भी ऐसे कोई सिग्नल नहीं मिल रहे हैं जिसकी वजह से ये बोला जा सके कि हाँ भैया हमारे मार्केट को सपोर्ट नहीं मिलेगा। तो everything is looking very good. और करंट, इंडाइसिस फ्यूचर की बात करें तो वहाँ पर भी आपको हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट जो है वो डाउ फ्यूचर अब चल रहा है। और यहाँ पे सारे फ्यूचर्स जो हैं इस टाइम पर, क्योंकि रात में ग्लोबल सेंटीमेंट जो पॉजिटिव मोमेंटम होने के बाद में बंद हुए, उसके बाद फ्यूचर अभी फिर से पॉजिटिव साइड में ही मोमेंटम करने की तैयारी जो है वो कर रहा है। ओके, थोड़ा सा Crude देख लेते हैं, कमोडिटी यहीं पे हमें पता चल जाएगा। तो देख लीजिए Crude में हल्की सी उछाल है, ज़्यादा कुछ नहीं है। आ, रात में नेगेटिव था, अभी थोड़ा सा हल्का सा स्पाइक अप किया है, ये कुछ खास इम्पैक्ट नहीं डाल सकता, ठीक है। और करेंसी की बात करें तो वो भी स्टेबल, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये तो बात हो गई कुछ important indices, global sentiment, crude. और अभी हम देखते हैं कि हमारे जो इंडेक्स हैं उन पर क्या इम्पैक्ट जो है वो आ सकता है, किस तरह से जो है हम चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। ओके, और गिफ्ट Nifty की बात करें तो 150 पॉइंट, तकरीबन 1% के आसपास गिफ्ट Nifty ऊपर दिखा रहा है, 22,080 के आसपास की ओपनिंग बोल रहा है। तो आपको क्या लगता है अगर आप सी होल्ड करके गए हो तो आपको क्या करना चाहिए? मेरे हिसाब से अगर मैं होता तो इमीडिएटली प्रॉफिट बुक करता। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? 160 पॉइंट गैप अप के बाद में बहुत सारे लोगों को बहुत दिनों बाद एक अच्छी गैप अप, एक अच्छा profit early in the morning दिख रहा होगा, तो वो निकलने की कोशिश ज़्यादा करेंगे बजाय इसके होल्ड करने के। तो मैं, मैं अगर होता तो डेफिनेटली वहाँ पर प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोचता कि ठीक है पहले प्रॉफिट बुक करो, बाद में चीज़ें देखी जाएंगी। आज Nifty की एक्सपायरी है, तो जिन लोगों ने पोजीशन शॉर्ट करके बना रखी है वो लोग पूरी कोशिश करेंगे कि मार्केट को दोबारा 800 की जोन में, 900 की जोन में लेकर आया जाए। तो बेशक मार्केट नीचे आए ना आए, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि मार्केट एक पुल बैक ले सकती है। बाई ऑन डिप करेंगे हम, आज लाइव आएंगे 10:30 बजे से, तो, अ, option trading with Fund Guruji channel पे तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर मार्केट पुल बैक लेती है तो एक लाइन डाल के मैं आपको देता हूं, पहला पुल बैक जहां पर आप सपोर्ट लेने के बारे में सोच सकते हैं 21,930। अगर मार्केट बड़ा गैप अप करती है 22,000 के ऊपर तो 21,930 वो नंबर होगा जहां पर मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश जो है वो करेगी पुल बैक के टाइम पे। और अगर इसको तोड़ दिया तो 855 आखिरी लेवल होगा जहां पे मार्केट रुक जाएगी। गैप अप कहां पर कर सकते हैं? गैप अप हम कर सकते हैं बाईस हज़ार, बाईस हज़ार साठ के आसपास। बेशक वो 80 दिखा रहा है गिफ्ट Nifty, बट हमारी ओपनिंग इसी किसी जोन में होगी, है ना। ओके, और बात करते हैं bank Nifty की कि कल बैंक, आज bank Nifty में क्या मोमेंटम मिल सकता है हमें।
और आज Nifty की एक्सपायरी है तो आज हम मेंबर ओनली ट्रेड करते हैं, तो अगर आपने चैनल की मेंबरशिप नहीं ली है तो चैनल की मेंबरशिप जा करके आप ले लीजिएगा। Bank Nifty की बात करते हैं तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन आ रही है 46,700 की जोन में हैवी रेजिस्टेंस है। मार्केट वहाँ पे जाने के बाद में काफ़ी लंबा वक्त बिताएगी और अगर मान लीजिए खुलती ही यहीं पर है, मान लीजिए खुलती 650-700 की जोन में है, तो हम वेट करेंगे फॉर द पुल बैक। अगर मार्केट में पुल बैक नहीं आया तो आपका बैड लक, पुल बैक आया तो एंट्री आपको अच्छे से मिलेगी। अगर आप पुल बैक का वेट नहीं करोगे तो सडन फॉल में आप ट्रैप हो सकते हो। तो हमें क्या करना है, अगर मार्केट गैप अप करती है तो पुल बैक का वेट करना है, उसके बाद अपनी पोजीशन बनाना है। तो, अ, 46,650, 700 की जोन में गैप अप, उसके बाद पुल बैक 46,500, 400 की जोन में सपोर्ट, वहाँ पर कोई भी पॉजिटिव सिनेरियो, उसके बाद हम जाएंगे लॉन्ग, राइट। इस तरह का कुछ सेटअप जो है वो आज की मार्केट में हो सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो Please Like कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ में। आज के लिए कुछ इतना ही था। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।